जब भी कोई महिला गर्बवती होती है और जब उसे इस खबर का पता चलता है तो उसके मन में हमेशा सबसे पहले दिन से ही ये खयाल आने लगता है कि आने वाले नौ महीने कैसे रहेंगे और क्या उसकी डिलिवरी नौर्मल हो पाएगी या फिर नहीं हो पाएगी इसलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसी चीज़ें जिनने अगर आप अपनी प्रेगनेंसी के दौरान करती हैं तो यकीनन आपकी डिलिवरी नौर्मल होने के चांसे काफी ज्यादा ब जब भी कोई महिला प्रेगनेंट होती है तो उसे समय समय पर अलग अलग चेकप्स के लिए हॉस्पिटल में या फिर डॉक्टर के क्लेनिक में बुलाया जाता है एक भी चेकप को मिस्मत करिए और हमेशा अपने हस्बें या फिर परिवार के किसी सदर्से को लेकर ही जाए क्योंकि आप घर में छोटी है अगर आप अपने घर से किसी बड़े सदर्से को अपने साथ लेकर जाती है जैसे कि आपकी सासो मा या फिर आपकी कोई बेहन जो कि आपसे बड़ी हो तो ऐसा करणी से आपको सहयोग भी मिलता है और आपको काफी नालेज भी होती है जिसकी बज़े से आपको किस तरीके से चलना है किस तरीके से बैठना है अगर आप सीडियों से उतर रही है तो आपको किस तरीके से ध्यान रखते हुए सीडियों से उतरना है ये सारी चीजे आपको अच्छे तरीके से पता चलती है और ये सारी चीजे नॉर्मल डिलिवरी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है अगर आप पैदल भी चल रही है तो आपको ज़्यादा देर तक पैदल चलने की ज़रूरत नहीं है शुर्वाती दोर में आप हलके फुल का व्यायाम कर सकती है और अच्छे से अच्छी डाइट पर फोकस ज़रूर करिए फल आदी का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करिए ड्राइफ रूट्स का सेवन करिए वलती से भी तिल का सेवन मत करिए क्योंकि वो काफी ज़्यादा गरम होते हैं अगर आपको अनानास यानि की पाइनापल बहुत पसंद है तो इसे भी थोड़े दिनों के लिए छोड़ दीजी क्योंकि fine apple इतना ज्यादा गरम होता है कि अगर उसकी सही मातरा को consume ना किया जाए तो वो viscarriage का कारण भी बन जाता है इसी के साथ साथ आप अपनी दवायों को टाइम पर ले और अपनी डाइट पर focus करें सो दोस्तों ये कुछ आसान से तरीके हैं जो आपकी delivery को normal बनाने में आपकी मदद कर सकते हैं इन्हें try ज़रूर करें मेरी beauty और health से related videos को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजी